दोस्तो रेल ऐसा पब्लिक ट्रांस्पोर्ट है जिससे ट्रैवल करना शायद ही किसी को पसंद ना हो। कहानिया और फिल्में देखते आएं हैं लेकिन क्या आप जानते हैं देश में कुछ ऐसे रेलवे स्टेशन भी हैं जहां वर्षों से भूत रहते हैं और यहां जाने की बात छोड़िये इनके नजदीक से निकलने में भी लोगों को डर लगता है जी हां यहां शाम धलते ही ख खाई देती हैं दोस्तों यह वीडियो बहुत ही दिल्चस्प होने वाला है इसलिए इस वीडियो को अंध तक बिना स्किप किये पूरा देखते जाएं क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के 8 Most Haunted यानि खौफनाक रेलवे स्टेशन की लिस्ट में Haunted कहानियों के कारण ये स्टेशन करीब 42 सालों तक बंद पड़ा था कहते हैं कि शाम के बाद यहां सफेद साडी वाली एक औरत का भूत दिखाई देता है एक ट्रेन एकसीडेंट के दौरान एक औरत की यहां पर मौत हो गई थी जिसकी आत्मा आज भी इस स्टेशन पर भ देखा था जिसके कुछ ही दिनों बाद उसकी और उसके परिवार की एक रहस्यमय तरीके से मौत हो गई इसके बाद इस स्टेशन को बंद कर दिया गया और यहां कोई भी ट्रेन नहीं रुकती थी 42 साल बाद 2009 में इस स्टेशन को फिर से खोल दिया गया लेकिन आज भी लो आता है रविंद्र सरोवर मेट्रो स्टेशन कोलकाता कहते हैं कि कोलकाता के इस मेट्रो स्टेशन पर रात साड़े दस बजे के बाद जो कोई जाता है उसका सामना एक नहीं बलकि कई भूतों से हो सकता है यह मेट्रो स्टेशन सुसाइड पॉइंट के नाम से बदनाम है ऐ इसलिए क्योंकि इस स्टेशन के ट्रैक पर कूद कर बहुत से लोग अपनी जान दे चुके हैं। कहते हैं कि सुसाइड करने वाले कई लोगों की आत्माएं आज भी यहां भटकती हैं और रात होते ही यहां एबनॉर्मल एक्टिविटीज शुरू हो जाती है। यही वज़ा है कि रात में साड़े दस बजे यहां से आखरी मेट्रो गुजरती है। उसके बाद यह स्टेशन वीरान हो जाता है। आज भी यहां से गुजरते वक्त कई लोगों ने महसूस किया है कि यहां अचानक ही कोई साया ट्रैक के बीच प्रकट होता है और पलक जपकते ही गायब हो जाता है। यहां तक की मेट्रो ड्राइवर ने भी ट्रैक पर कई बार धुंधली परचाई के दिखने का दावा किया है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह स्टेशन कितना खतरनाक होगा। नमबर छे पर आता है बरोग स्टेशन हिमाचल प्रदेश। हिमाचल के कालका शिमला रेल रूट पर पढ़ने वाला ये छोटा सा स्टेशन अपनी भूतिया घटनाओं को लेकर हमेशा चर्चा में रहता है। इस स्टेशन के बगल में ही टनल नमबर 33 मौजुद है जहां अक्सर ही पैरानॉर्मल एक्टिविटीज देखी जाती है। इस सुरंग का निर्मान ब्रिटिश इंजीनियर करनल बढ़ोग ने किया था। किसी कारण से करनल ने इसी सुरंग के पास सुसाइड कर लिया था। करनल के मरने के बाद उसकी डेड बोडी को इसी सुरंग के प बार इस डरावनी सुरंग पर ताला भी लगाया है। लेकिन हर बार यहां का ताला तूटा हुआ मिलता है। नमबर पांच पर आता है नैनी रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज में बनी नैनी जेल में अंग्रेजों ने सैक्रो भार को लेकर बहुत फेमस है इस स्टेशन को लेकर लोगों के दिलों में इतना ज्यादा खौफ है कि देर रात यहां कोई भी जाने की हिम्मत नहीं करता क्योंकि गलती से अगर कोई यहां चला भी जाए तो उसके साथ ऐसी अजीब और डरावनी घटनाएं होती हैं जिन्हें वह भर भूल नहीं पाता रात के समय अक्सर यहां रेल ट्रैक पर अजीब सा साया दिखाई देता है रात होते ही यहां रोने चीखने की आवाजें भी सुनाई देती हैं मानो किसी को टॉर्चर किया जा रहा हो नमबर चार पर आता है पाताल पानी स्टेशन मध्यप्रदेश प इस रेलवे ट्रैक पर फेंग दिया था तब से उनकी आत्मा यहां मंदरा रही है यहां उनकी एक समाधी भी बनाई गई है आज भी अगर कोई ट्रेन यहां से गुजरती है तो तात्या मामा भील की समाधी के पास रोक कर उनकी आत्मा को सलामी दे कर जाती है अगर कोई ट् अगर आप लुदियाना जाने का प्लान कर चुके हैं, तो इस रेलवे स्टेशन पर बैठे रिजर्वेशन क्लर्क का नाम जरूर पूछ ले, क्योंकि यहां पुरा रेलवे स्टेशन नहीं, बलकि केवल एक टिकट काउंटर ही हॉन्टेड माना जाता है. कहते हैं कि इस स्टेशन के रिजर्वेशन काउंटर पर सुभाष नाम का कर्मचारी काम करता था. साल 2004 में उनकी मौत हो गई. सुभाष को अपने काम से इतना प्यार था कि उसकी आत्मा आज भी रिजर्वेशन सेंटर के उसी कमरे में रहती है. आज भी जब कोई उस कमरे में काम करने के लिए जाता है तो उसको बेचैनी होने लगती है. उसका दम घुटने लगता है जैसे मानो कोई गला दबा रहा हो. नमबर दो पर आता है चित्टूर रेलवे स्टेशन आंध्रप्रदेश. आंध्रप्रदेश के चित्टूर में मौजूद ये हॉन्टेट स्टे कहा जाता है कि इस घटना के बाद वह जवान भूत बन चुका है और न्याय की मांग करता हुआ पूरे स्टेशन पर घूमता रहता है. लोगों का कहना है कि आज भी यहां कई बार वो जवान दिखाई देता है. सुनकर भले ही इस पर विश्वास करना मुश्किल हो लेकिन एक दो नहीं बलकि बहुत सारे यात्रियों ने इस चीज़ को अनुभव किया है. चित्तूर के लोगों में इस रेलवे स्टेशन के बारे में इतना खौफ हैं कि लोग यहां शाम धलते ही आना बंद कर देते हैं. नमबर एक पर आता है द्वारका सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन दिल्ली. दिल्ली के द्वारका सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन पर रात के वक्त अगर कोई लड़की आपके सामने आ जाए और वह लड़की आपसे किसी भी तरह की मदद मांगे तो वहां से भागने में ही आपकी भलाई है क्योंकि वह लड़की जिन्दा नहीं बलकि एक आत्मा हो सकती है बात सिर्फ मेट्रो स्टेशन तक ही खत्म नहीं होती सफेद साड़ी वाली ये लड़की कई बार कारों का भी पीछा करती है इस स्टेशन के एंट्रेंस पर एक बड़ा सा पेड़ है रात के समय यहा एक लड़की का साया दिखाई देता है कई लोगों को तो थपर भी पड़ चुके हैं पर आज तक यह पता नहीं चल पाया है कि यह आत्मा आखिर किस लड़की की है कहते हैं कि यह आत्मा यात्रियों को श्राप भी देती है जिसके बाद उनका एक्सीडेंट हो जाता है और और कई लोग तो इस श्राप के चलते अपनी जान भी गवा चुके हैं। तो दोस्तों, ये थे भारत के Most Haunted Railway Stations। क्या आपको इन में से किसी भी railway station के बारे में पहले से पता था? अगर हाँ, तो कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी प्रेस कर दें। ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में।